Hello friends, welcome to my YouTube channel. और इस वीडियो में हम एनालाइज करेंगे बैंकनिफ्टी। तो शुरू करते हैं वीकली चार्ट से। तो आप देख सकते हो चार्ट पे कि बैंकनिफ्टी जो है तो ये लगभग चौथा हफ्ता है जिसमें बैंकनिफ्टी नीचे जा रहा है और नेगेटिव में क्लोज हुआ है। बीच में एक हफ्ता था मगर वो भी फ्लैट टू पॉजिटिव था, तो उसको ही नेगेटिव पकड़ सकते हैं। या हमने अच्छी खासी एक बड़ी कैंडल देख, बनते हुए देखी है और उसके बाद में जो है तो बैंकनिफ्टी नीचे ही जा रहा है। तो ये अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग ट्रिगर हो चुकी है यहाँ। और यहाँ जो है तो नीचे जो मेजर सपोर्ट है वो 36,900 के अराउंड है। और आप देख सकते हो कि सार भी जो है तो 37,090 पे है। तो मुझे लगता है कि एक बार हो सकता है कि बैंकनिफ्टी ये लेवल टच करके फिर रिवर्सल दे, मगर यहाँ जो है तो बीच में ये हाफ ट्रेंड का भी सपोर्ट है। तो जब जब हाफ ट्रेंड पे आता है बैंकनिफ्टी, आप देख सकते हो कि यहाँ, और जब भी उसको टच करता है तो वहाँ से अच्छी, यहाँ भी देखिए तो यहाँ से अच्छा खासा बाउंस बैक आता है। तो यहाँ जो है तो डाउन साइड लिमिटेड है और अप साइड जो है तो बैंकनिफ्टी के लिए अच्छी खासी ऊपर की तरफ है। तो नीचे यहाँ आपको बाय ऑन डिप्स व्यू रखना है। ऊपर जो बैंकनिफ्टी का टारगेट है वो 43,200 का है, जो investment टारगेट अभी तक अचीव नहीं हुआ है। तो आगे आने वाले हफ्तों में और दिसंबर के एंड तक ये टारगेट अचीव होना हो जाना चाहिए बैंकनिफ्टी का। तो यहाँ आपको जो है तो बैंकनिफ्टी पे बाय ऑन डिप्स व्यू रखना है और जो कॉल ऑप्शन है <clears throat> या फिर फ्यूचर पे डिप्स पे आपको खरीदारी करते रहनी चाहिए। और जो इन्वेस्टर है वो डिप पे बैंकनिफ्टी बीज जो है तो ऐड कर सकते हो कैश में। अब अगर आपको इसका फ़ायदा उठाना है तो बैंकनिफ्टी बीज जो है तो आप आपके अकाउंट में ऐड कर सकते हो। तो वीकली चार्ट पे आप देख सकते हो कि ये चार हफ्तों में हमने लगभग 41,700 से लेकर लगभग इस हफ्ते का लो था 37,800, तो लगभग लगभग 4000 पॉइंट हमने लूज किए ये चार हफ्तों में, मतलब एक महीने में। तो यहाँ जो है तो ये थोड़ा सा पैनिक भी क्रिएट करेगा और जो वीक हैंड है उनको वाइप आउट करेगा। और जैसे वीक हैंड वाइप आउट हो जाते हैं मार्केट से, मार्केट रिवर्सल दे देता है। अभी देखते हैं डेली चार्ट। तो डेली चार्ट पे आप देख सकते हो कि बैंकनिफ्टी जो है तो लोअर लो लोअर लोज बना रहा है और नीचे जो सपोर्ट है यहाँ तो 37,500 और उसके बाद में 36,400। तो पैनिक में ये लेवल टेस्ट हो सकता है। और आप, हमने देखा है कि 36,900 का लेवल है तो उसके थोड़ा नीचे थोड़ा सा डिप्स दे सकता है बैंकनिफ्टी, मगर मुझे लगता है कि एक बार बाउंस बैक देके उसके बाद में बैंकनिफ्टी नीचे जाएगा।
अभी फ़िलहाल जो है तो सुपर ट्रेंड ट्रेंडिंग है तो यहाँ बैंकनिफ्टी थोड़ा सा वीक लग रहा है, मगर यहाँ जो है तो नीचे की तरफ अच्छी खासी बाइंग भी आ रही है। एक बार ये बाइंग जो है तो ये वीक पड़ जाए तो उसके बाद में हम नीचे के लेवल दे सकते हैं, या फिर एक बाउंस बैक देके, क्योंकि बैंकनिफ्टी जो है तो हो सकता है कि 39,200 का लेवल टेस्ट करेगा या फिर सुपर ट्रेंड को टेस्ट करके फिर से नीचे की तरफ जा सकता है। तो अभी फ़िलहाल के लिए तो मुझे लगता है कि बैंकनिफ्टी में भी एक बाउंस बैक आ सकता है, क्योंकि निफ्टी भी जो है तो लोअर लेवल पे रेजिलिएंट दिख रहा है। तो यहाँ जो है तो रिस्की ट्रेडर लॉन्ग ले सकते हैं <clears throat> करंट लेवल पे भी, और आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा वो स्टॉप लॉस रहेगा जो लो था 37,800 के उसके नीचे, और जो टारगेट रहेगा वो 39,200 का रहेगा। ये हाई रिस्क ट्रेड है, इसमें स्टॉप लॉस ट्रिगर होने की ज़्यादा संभावना है। या फिर आप जो है तो इस लेवल पे 37,500 पे मिलता है तो आप बाय कर सकते हो। एक 200 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाना है और टारगेट रहेगा आपका सेम 39,200 का। मगर यहाँ जो है तो आपको बाय ऑन डिप से भी व्यू रखना है। सेलिंग आपको सिर्फ रेजिस्टेंस के अराउंड करना है, क्योंकि वहाँ जो है तो रिस्क रिवार्ड फेवरेबल रहेगा। और मुझे लगता है कि जो सेलिंग रहेगी वो भी हाई रिस्क रहेगी, क्योंकि एक बार अगर ट्रेंड रिवर्स हो गया, कभी-कभी जो है तो सपोर्ट को बिना टेस्ट किए हुए ही जो ट्रेंड है वो रिवर्स हो जाता है। तो वैसा होने की ज़्यादा संभावना मुझे लगती है बैंकनिफ्टी में भी। और यहाँ जो है तो बैंकनिफ्टी भी जो आवरली चार्ट पे ओवर बॉट ओवर सोल्ड लग रहा है, क्योंकि आप देख सकते हो कि यहाँ बॉटम बना के उसने रिवर्सल दिया है। और जब भी एस टू या एस थ्री से रिवर्सल आता है तो वो हमेशा इस शॉर्ट कवरिंग को ट्रिगर करता है। आप पीछे भी देख सकते हो कि यहाँ से रिवर्सल आया तो एक छोटा सा बाउंस बैक भी आता है और कभी-कभी अच्छी खासी रैली भी आती है। आप यहाँ देख सकते हो, ये देखिए यहाँ जो है तो एस थ्री को टच किया और एक अच्छा खासा रिवर्सल दिया। तो अगले हफ्ते का जो सीपीआर रहेगा उसका हाई टच करके फिर उसके बाद में जो है तो फ्रेश सेलिंग आ सकती है मार्केट में, मगर एक बाउंस बैक तो मार्केट में ड्यू है और मुझे लगता है कि वो शायद मंडे को ही, मंडे या ट्यूसडे को ट्रिगर होगा और उसके बाद में फिर अगली जो दिशा है वो तय होगी। तो यहाँ मैं लॉन्ग ही व्यू रखूँगा और नीचे के लेवल मिलते हैं तो मैं स्टॉप लॉस के साथ लॉन्ग जाना चाहूँगा बैंकनिफ्टी पे भी, और ऊपर के जो टारगेट रहेंगे वो 39,200 और उसके ऊपर के भी टारगेट देख सकते हैं, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम क्या करता है इंडेक्स या मार्केट, जहाँ स्टॉप लॉस रखे होते हैं वहाँ वो सब उनको ट्रिगर करके फिर से रिवर्सल दे देता है। <clears throat> तो मोस्ट ऑफ द ट्रेडर के स्टॉप लॉस या इसके ऊपर ही होंगे 39,200 के ऊपर, तो उनको एक बार ट्रिगर करने के बाद फिर से वो जो है तो ट्रेंड रिवर्स जो कंटिन्यू कर सकता है। तो उसके लिए भी आप जो है तो लॉन्ग साइड के ट्रेड ले सकते हो, मगर इसमें जो है तो करंट लेवल पे रिस्क ज़्यादा रहेगी और जिनको रिस्क नहीं लेना है तो फिलहाल के लिए मार्केट को वॉच करें, या फिर जो thirty nine thousand thirty six thousand nine hundred का लेवल है वो टूटने के उसके अराउंड जो है तो आप बाइंग कर सकते हो। एक बार तो सुपर ट्रेंड टूट गया, वो मोस्ट ऑफ द टाइम आप देख सकते हो कि सुपर ट्रेंड टूटने के बाद एक दो कैंडल बनती है और उसके बाद में रिवर्सल आ जाता है, तो सेम वैसा ही हो सकता है। और मेरा जो टारगेट है investment का वो फिलहाल इंटैक्ट है, 43,200 का लेवल बैंकनिफ्टी पे मुझे लगता है कि दिसंबर एंड तक हमें देखने को मिल जाएगा। तो उस हिसाब से मैं बुलिश ही व्यू रखूँगा मार्केट में, और यहाँ जो है तो बाय ऑन डिप्स व्यू रखेंगे मार्केट पे। यहाँ जो है आपको अगर रिस्क कम करना है तो ऑप्शन को भी लेकर चल सकते हैं। वीकली ऑप्शन जो है तो हाई रिस्क रहेंगे, मंथली या नेक्स्ट मंथ का जो है तो आउट ऑफ द money या फिर at the money call option लेकर चल सकते हो, और वहाँ जो है तो आप लॉट साइज भी कंट्रोल कर सकते हो, तो उस हिसाब से आपका रिस्क भी कंट्रोल होता है। तो वो एक आपका ज़रिया रहेगा अगर आपको बैंकनिफ्टी पे ट्रेड करना है लॉन्ग साइड पे तो। तो आई होप सो कि ये व्यू जो है तो आपको trading में हेल्पफुल रहे और आप जो है तो अगले हफ्ते अच्छा खासा मुनाफा कमाएं। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं या फिर ऐसे वीडियो आप देखना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। And thank you for watching this video.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.